नमस्कार दोस्तों, मैं निशी राघव आप सभी का SD campus के लाइव प्लेटफॉर्म पर स्वागत करती हूं। कैसे हैं आप सभी? बढ़िया होंगे भाई। आप सभी ने एक बहुत गर्मा गर्म, जिसका मार्केट में हल्ला मचा हुआ है, बिल्कुल, यानी 69,000 शिक्षक भर्तियों के विषय में जो है हम आज बात करना चाह रहे हैं। सभी ने ये पढ़ ली होगी न्यूज़, क्योंकि न्यूज़पेपर्स में, जगह जगह यूट्यूब चैनल्स में इस न्यूज़ के बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है। चर्चा हो भी क्यों ना, एक ये मुद्दा ही ऐसा है कि बहुत ज़्यादा गर्म मुद्दा है अगर मैं बात करूँ तो इसकी। तो चलिए अब हम इस पर ब्रीफ में डिस्कशन करते हैं। एक्चुअली ये चीज़ है क्या, मसला है क्या, इस पर जो है हम ब्रीफ में डिस्कशन करते हैं। चलिए, यहाँ 6800 शिक्षकों का चयन रद्द, आरक्षण दुरुस्त करने के आदेश। हाईकोर्ट ने दी बदलाव के लिए 3 महीने की मोहलत। अमर उजाला ब्यूरो, यानी अमर उजाला में ये जो न्यूज है वो निकली हुई है। अमर उजाला नहीं, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में इस न्यूज के संदर्भ में हमें देखने के लिए मिला है। अगर मैं बात करूं तो 144 पेज की, यानी 144 पेज की जो है ये पूरी नोटिफिकेशन आई है, यानी 144 पेज की ये पूरी नोटिफिकेशन आई है। ज्यादा इधर उधर की बात नहीं करूंगी, बात मैं मुद्दे की करूंगी कि जो मेन मुद्दा है वो आरक्षण को लेकर है। ठीक है, मेन मुद्दा जो है वो आरक्षण को लेकर है। भाई एक बात तो कान खोलकर सभी सुन लेना कि दोहरा आरक्षण का लाभ जो है वो किसी को नहीं मिले। समझ में आ गया? इस पर हम और आगे चर्चा करेंगे कि मोटे तौर पे विषय क्या रहा, क्या कारण है। हालांकि जो अभ्यर्थी नौकरी कर रहे हैं वो निश्चिंत रहे, क्योंकि नौकरी तो उनकी जाने वाली नहीं है, क्योंकि वो बहुत टाइम से नौकरी कर रहे हैं। इस बात पर वो चिंता बिल्कुल छोड़ दे। तो चलिए इस पर हम अब डिस्कशन करते हैं आगे। देखिए क्या कहा गया है कि लखनऊ में 59,000 सहायक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में आरक्षण का सही पालन ना करने के लिए किए जाने पर 1 जून 2020 को जारी चयन सूची को हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ ने 3 माह में संशोधित करने का आदेश दिया है। ठीक है, यानी यहाँ जो पूरा मेन मुद्दा है वो आरक्षण को लेकर मुद्दा है। ठीक है, चर्चा कर लेते हैं आरक्षण को लेकर मुद्दा कैसा है। अगर मानो आप एससी कैटेगरी के हो, आपने 99 या 97 जो है वो मार्क्स ले लिए, ठीक है, यानी गुणांक के आधार पर आप जो है वो एससी कैटेगरी से एससी कैटेगरी के हैं, एससी कैटेगरी में इतने आपने मार्क्स ले लिए, तो अब जो है अगर आप जनरल कैटेगरी में आप फाइट कर रहे हैं, जनरल कैटेगरी में अगर आप फाइट कर रहे हैं, यानी जनरल अभ्यर्थियों के बराबर आप मार्क्स ले आए हैं, तो आप जनरल में काउंट होते थे पहले, ठीक है। अब ऐसा नहीं होगा, आपको आपकी अपनी कैटेगरी में जो है वो फाइट करनी पड़ेगी, राइट। मेन मुद्दा यहाँ पर ये निकल कर आया है, ठीक है। अब दोहरे आरक्षण की बात करें, जो बच्चों ने, अभ्यर्थियों ने इसके संदर्भ में रिट डाली थी, उस पर हाईकोर्ट की एक ब्रांच ने, यानी एक सिंगल ब्रांच ने जो है अभी डिसीजन लिया है।
अभी समस्त डिसीजन नहीं लिया गया है। अगर बात करें मोटे तौर पर जो 6800 की बात करें, जो 6800 रद्द होने की बात हो रही थी, इस पर तो भाई अभ्यर्थी जो है वो अपनी चिंता छोड़ दे। क्या अभ्यर्थी जो है वो अपनी चिंता छोड़ दे कि उनकी नौकरी जाएगी? ऐसा नहीं है कि उनकी नौकरी जो है वो चली जाएगी, ठीक है। सरकार इनके विषय में क्या लेगी? सरकार इनके विषय में भैया जो है निर्णय लेगी। क्या निर्णय लेगी? या तो वो क्या करेगी, इसमें कोई संशोधन कर देगी। क्या कर देगी? कोई संशोधन कर देगी, ठीक है। संशोधन नहीं करेगी तो कोई नई भर्ती लेकर आएगी, यानी नई भर्ती जो भी आएगी उसमें इसके संदर्भ में जो है वो विचार करेगी। नई भर्ती लेकर आएगी, इसके संदर्भ में विचार करेगी, या कोई छोटी सी परीक्षा कराकर, कोई छोटी सी परीक्षा कराकर इस पर वो विचार करेगी, क्योंकि भाई नौकरी उनकी नहीं जाएगी। तो इस बात से आप बेफिक्र रहें। यहाँ जो दोहरा मामला जो ठहरा हुआ है, यानी जो मेन मुद्दा जो लिया है वो आरक्षण में हुए घपले को, उनका मानना है कि भैया जो आरक्षण हुआ था उसमें जो ट्रांसपेरेंस नहीं था, यानी ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, पारदर्शिता नहीं थी, जिस कारण अभ्यर्थियों ने उसके संदर्भ में रिट डाल दी। अब रिट डाल दी तो बहुत ज्यादा अभ्यर्थियों ने रिट डाली, ये तो तय है कि 1 या 2 हजार बच्चे जो हैं वो इससे बाहर हो जाएंगे, ठीक है। बाहर होना तो तय है, ये बात बिल्कुल फैक्ट है कि बाहर हो जाएंगे, परंतु सरकार उनको इस तरह से बाहर नहीं करेगी, उनके विषय में भी निर्णय लेगी, ठीक है ना। तो यानी जो ये सोच रहे हैं कि भाई हम अपने एससी कैटेगरी के हैं या फिर हम ओबीसी के हैं या हम यूआर में फाइट करेंगे, तो अब ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। तो मेन मुद्दा ये था, और इसके संदर्भ में जो भी मैं आपके समक्ष जो भी न्यूज मुझे मिलेगी मैं वो लेकर आती रहूंगी। एक बार इसकी जो प्रॉपर न्यूज है उस पर हम अपनी नजर डाल लेते हैं। देखिए क्या कहा गया है कि लखनऊ 59,000 सहायक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में आरक्षण का सही पालन न किए जाने पर 1 जून 2020 को जारी चयन सूची को हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ ने 3 माह में संशोधित करने का आदेश दिया है। न्यायमूर्ति ओम प्रकाश शुक्ला की एकल पीठ सेवा 100 याचिकाओं पर आदेश पारित करते हुए भर्ती परीक्षा में आरक्षित वर्ग के अतिरिक्त 6800 अभ्यर्थियों की 5 जनवरी 2022 को जारी चयन सूची को भी खारिज कर दिया गया है। ठीक है, इस सूची को यह कहते हुए चुनौती दी गई है कि इसे बिना विज्ञापन के जारी किया गया था। मतलब यहाँ जो 6800 वैकेंसियों को खारिज करने का मेन मुद्दा क्या था कि उनका मानना था कि भाई जो इस वैकेंसी को जारी कर दिया है ना, उसके संदर्भ में कोई भी इन्होंने विज्ञापन नहीं दिया, कोई भी एडवर्टाइजमेंट नहीं किया और इस जो भर्ती को जो है उन्होंने जारी कर दिया। तो इस कारण, ये मूल कारण रहा कि हाई कोर्ट ने हाई कोर्ट ने उस वैकेंसी को जो है वो खारिज कर दिया। इस सूची को यह कहते हुए चुनौती दी गई कि इसे बिना विज्ञापन के जारी किया गया था। याचिकाओं ने कोर्ट को बताया कि 59,000 सहायक शिक्षक की भर्ती में आरक्षण नियमावली का सही पालन नहीं हुआ। मतलब वही कि आरक्षण की जो नियमावली थी उसका सही से पालन नहीं किया गया। मेन मुद्दा यहाँ पर ये रहा इसका निरस्त होने का। ऐसा माना जा रहा है कि चयनित 18,988 अभ्यर्थियों को जारी कट ऑफ में 65% से ज्यादा अंक प्राप्त करने के बावजूद सामान्य श्रेणी की सूची में शामिल नहीं किया गया। ठीक है, इनकी नियुक्ति प्रक्रिया आरक्षित श्रेणी में ही पूरी कर दी गई। मतलब ये कहना चाह रहे हैं अगर यूआर के अकॉर्डिंग आपकी जो आप एससी कैटेगरी से थे, आप एससी कैटेगरी के से थे, आपके जो मार्क्स हैं वो 117 आ गए या 97 आ गए, आप यूआर में फाइट कर रहे हैं, यूआर के स्टूडेंट्स के लिए के साथ फाइट कर रहे हैं, तो आपको ऑलरेडी यूआर में शिफ्ट हो जाना चाहिए था, परंतु ऐसा नहीं किया गया। उन्हें उनकी कैटेगरी के अंतर्गत ही जो है फाइट करने के लिए जो फाइट की, जो उनकी कैटेगरी के अंतर्गत ही फाइट हुई। ठीक है, इनकी पूरी नियुक्ति प्रक्रिया आरक्षित श्रेणी में ही पूरी कर दी गई, जो आरक्षण नियमावली का उल्लंघन है। मतलब जो यानी अगर उन्होंने 97 लेकर अपनी सीट मतलब एग्जाम को क्रैक कर लिया एससी कैटेगरी में, तो वो 97 लेकर एससी कैटेगरी में रहे, वो यूआर में काउंट नहीं हुए। तो अभ्यर्थियों ने इसके विषय में रिट डाल दी है। क्लियर, यहाँ पे एक पॉइंट क्लियर हो गया। 65% से ज्यादा ये 65% से ज्यादा अंक प्राप्त करने के बावजूद सामान्य श्रेणी की सूची में शामिल नहीं किया गया। इनकी नियुक्ति प्रक्रिया आरक्षित श्रेणी में ही पूरी कर दी गई, जो आरक्षण नियमावली को उल्लंघन था। इससे अतिरिक्त श्रेणी में अन्य अभ्यर्थियों का चयन नहीं हो सका। इसी को लेकर दाखिल याचिकाओं में चयन सूची को चुनौती दी गई है कि आरक्षित श्रेणी के उन अभ्यर्थियों को भी आरक्षित श्रेणी में ही जगह दी जाए जिन्होंने अनारक्षित के लिए तय कट ऑफ मार्क्स प्राप्त किए हैं, क्योंकि इससे बहुत सारे, जब ये प्रक्रिया हुई, ये इस सरकार ने ये डिसीजन लिया तो इससे बहुत सारे अभ्यर्थी जो है वो बाहर निकल गए, तो उन्होंने कहा कि उन्हें भी यहाँ स्थान दिया जाए। ठीक है, दिया जाए। जबकि अनारक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों ने कहा था कि आरक्षित वर्ग के उन अभ्यर्थियों को गलत तरीके से अनारक्षित वर्ग में रखा गया है जिन्होंने टीईटी एवं सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा में आरक्षण का लाभ ले लिया था। एक बार आरक्षण का लाभ लेने के बाद अनारक्षित वर्ग में अभ्यर्थियों को चयन किए जाने को विधि विरुद्ध बताया गया। मतलब यहाँ जो सीधा सीधा जो है आरक्षण को लेकर मामला बहुत जोर पकड़े हुए है, तूल पकड़े हुए है। ठीक है, तो आप लोग चिंता मत करो, जो नौकरी है वो किसी की नहीं जाने वाली। तैयारी करो, तैयारी करो, पढ़ो, खूब लो, खूब पढ़ो आगे। सरकार ने भी इसके विषय में 3 माह का समय मांगा है और 3 माह में हम आशा करते हैं कि सरकार इसके विषय में ना कोई ना कोई डिसीजन जो है वो अवश्य निकालेगी। चिंता की बिल्कुल भी बात नहीं है। बने रहो अपने SD campus के लाइव प्लेटफॉर्म के साथ, जहां मिलेगी तुम्हें डेली अपडेट। जो भी अपडेट होगी वो आपको यहाँ पर डेली दी जाएगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।